हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को maya file सेव नहीं हो रही है उसके बारे में बताऊंगा कि जब हम कोई maya file पे वर्क कर रहे हैं और सेव या सेव एज करते हैं, दोनों कमांड हमारा एक्सेप्ट नहीं करता है, जो हमें एक एरर मैसेज आता है जिसकी वजह से हमारी maya file सेव नहीं होती है। जो maya file हम बना रखे हैं जिस पे हम लोग काम कर रहे हैं, जब सेव करते हैं तो एक मैसेज आता है could not save file, ठीक है। उसके आगे आपका जो पाथ रहता है और फाइल नेम रहती है वो शो करता है। तो मेरा भी इसी तरीके से कुछ आ रहा है कि मेरा could not save file, ठीक है। आपने काम कर लिया, अब फाइल को सेव करना है तो फाइल सेव नहीं हो रही है, अब उसको हमें सेव करना है। अब मैं या तो एनिम उसको ट्रांसफ़र कर लूँ, एनिम भी हमारा नहीं निकलता है। तो ये बहुत सारे कंडीशन होते हैं जो ना ही हमारा एक्सपोर्ट होता है कैरेक्टर, ना ही सेव होता है, ना सेव एज होता है और ना ही एनिम हमारा एक्सपोर्ट होता है। तो इस कंडीशन में हम लोग कैसे अपने फ़ाइल को बचाएं और कैसे सेव करें फ़ाइल को, वो टिप्स बताऊंगा दोस्तों। बहुत ही यूज़फुल टिप्स है ये, लगभग सभी यूज़र को ये प्रॉब्लम आती ही आती है। ये मेरी जो फाइल साइज़ है मैं सेव किया हूँ, तो ये देखिए फाइल साइज जो है मेरी कितनी दिखा रहा है, वन के बी की मेरी फाइल साइज दिखा रहा है। और जब मैं इसको ओपन करूँगा तो ये मेरी फाइल ओपन नहीं होगी, ठीक है। जो हमने काम कर रखा है वो सारा हमारा काम ख़राब हो जाता है अगर ये फाइल सेव नहीं होती है। तो हम लोग कैसे इसको, हम लोग अपने फाइल को कैसे बचाएं, कैसे सेव करें, वो टिप्स बताऊंगा। तो हम लोग फाइल में जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे optimize scene size. Optimize scene size के अंदर जाएंगे तो इसको हम लोग ऑप्टिमाइज़ करेंगे इस तरीके से। इससे क्या होता है दोस्तों, जो हमारे अननेसेसरी नोड पड़े होते हैं जिसकी वजह से हमारा माया सेव नहीं होता है, वो नोड को ये रिमूव कर देता है, आपके सीन से रिमूव कर देता है। अब मैं इसको जब सेव करूँगा और इसका पाथ अगर डेस्कटॉप पे रखे हैं तो इसका दूसरा ऑप्शन ये भी है कि अपने पाथ को कहीं दूसरे जगह लोकेट कर लीजिए। तो मैं अपने डी ड्राइव में सेव कर ले रहा हूँ, ठीक है। एक फोल्डर का नाम देके, एनिमेशन फोल्डर का नाम देके मैंने सेव कर दिया। अब ये देखिए मेरी जो maya file है वो सेव हो चुकी है। अब मैं इसको कंपेयर करूँगा, देखिए मेरी जो माया की अभी फ़ाइल जो सेव की है उसका साइज़ देखिए जो है, ये देखिए माया की जो मेरी पूरी फुल साइज़ में आ गई है। और जो मेरी दूसरी फ़ाइल है वो देखिए क्या है, वन के बी की फ़ाइल दिखा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों, क्योंकि ये फ़ाइल प्रॉपर सेव नहीं हुई थी, ठीक है। जब हम इसको सेव कर रहे थे, ये देखिए मैंने दूसरे जगह पाथ दे रखा था, तो ये देखिए इसका जो फाइल साइज़ है वन के बी का दिखा रहा है, यानी मेरी फ़ाइल जो है सेव नहीं हुई थी। अब जो है मेरी जो है फाइल सेव हो चुकी है, वो प्रॉपर मेरे जो एरर था वो सॉल्व हो चुका है। सो दोस्तों जब ऐसा एरर आता है तो अपने सीन को ऑप्टिमाइज़ कर लीजिए, उसके बाद ऑप्टिमाइजेशन के बाद आप सेव करेंगे तो आपका जो could not save का एरर आ रहा था वो सॉल्व हो जाएगा। कैसा लगा आपको ये टिप्स, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं हुई, आप मेरे को कमेंट में ज़रूर बताइए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.